तो जब भी आपका मीठा खाने का मन करे तो घर में ही बनाइए ये सूजी की रस भरी मिठाई। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। ये रस से भरी suji ki mithai एक बार जब आप मुँह में डालेंगे तो ये मुँह में ही घुल जाएगी। ये ऊपर से कुरकुरी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो चलिए इसे बनाते हैं और देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं।
suji ki mithai बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूध लेना है। तो हमने दो कप दूध ले लिया है, ये करीब 400 ग्राम के करीब है। आप जितना दूध लें उससे आधी क्वांटिटी में आपको सूजी लेनी है। तो हमने दो कप दूध लिया है, तो हम एक कप इसमें सूजी लेंगे। दूध में पहले हमें उबाल आने देना है। तो ये देखिए हमने दो कप दूध ले लिया है और इसे हम उबलने देते हैं। आँच को अभी आप मीडियम ही रखें। तो ये देखिए दूध में उबाल आ चुका है और इसी में हम डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह इलायची पाउडर हमने डाल दिया है और इसे एक बार चला लें। उसके बाद अब आप अपनी सूजी डालें। सूजी को एक बार में ना डालें, आप एक हाथ से थोड़ी थोड़ी सूजी डालें और उसे चलाते रहें। इस तरह से लम्स नहीं पड़ते हैं और सूजी बहुत अच्छी मिल जाती है दूध में। इस तरह से आप डालेंगे तो सूजी फूलते भी जाएगी। तो ये देखिए हमने जितनी दूध लिया था उसे आधी क्वांटिटी में सूजी ली है और सूजी ने तुरंत ही दूध को सोख कर लिया है। आप देख रहे हैं ये तुरंत ही इसमें फूल गई है और एक दूसरे में मिल गई है। थोड़ी ही देर में ये पूरी तरीके से सूख जाएगी। तो आपको इस वक्त आंच को एकदम मीडियम रखना है और हमेशा चलाते रहना है, वरना सूजी जल जाएगी अंदर से। आपको इसे तब तक चलाना है जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए अब सूजी पूरी तरीके से दूध को सोख चुकी है और इसी में लास्ट में हम एक चम्मच घी डाल देंगे ताकि ये चिपके नहीं और अच्छे से निकल जाए। तो ये देखिए अब इसने पैन छोड़ दिया है। इसी स्टेज पे अब हमें गैस को बंद कर देना है, क्योंकि अब आप अगर ज़्यादा चलाएंगे तो ये सटने लगेगा। तो हमने गैस को बंद कर दिया है और इसे अब दूसरे बर्तन में पलट लेना है। तो आप जिस भी बर्तन में परते सबसे पहले उसमें ऑयल लगा के उसे ग्रीसिंग कर ले, ताकि जब आप कटिंग करके निकालें तब वो इसमें चिपके नहीं। अब आप सूजी के मिश्रण को गरम-गरम ही इसमें डाल दें और फैला दें। आप मोटाई अपने अनुसार रख सकते हैं। अगर आप चाहे तो थोड़ी मोटी रख सकते हैं या चाहे तो पतली, आपको जैसी चाहिए आप उस तरह की लेयर बना लें। इस तरह से दबा दबा कर आप एक पतली सी लेयर चारों तरफ से बराबर कर लें और बना लें, ताकि कटिंग करने में आसानी हो। अब ये गरम-गरम है तो तुरंत ही हो जाती है, अगर ये ठंडी हो जाएगी तो फिर नहीं बनेगी। तो ये देखिए हमने इस तरह से चौकोर शेप में बना लिया है। आपको इसी तरह से कर लेना है और अब आप इसके मनचाही शेप काट सकते हैं।
तो ये देखिए, आप चारों तरफ से अच्छे से कर लें। अब आप इसकी कटिंग कर लें। आप चाहे तो इसकी चौकोर शेप काट सकते हैं या चाहे तो बर्फ़ी के आकार का काट सकते हैं। और सेब भी बड़ा छोटा आप अपने अनुसार काट सकते हैं। आपको अगर बड़ा मिठाई चाहिए तो आप बड़े बड़े काट लें, छोटे चाहिए तो छोटे काट लें। मैं इस तरह से काट रही हूँ, आप देख रहे हैं। आप चाहे तो चाकू का भी यूज कर सकते हैं या बड़े चमचे का यूज कर सकते हैं। उसमें आप हल्का सा तेल लगा लें तो आपको काटने में सुविधा होगी। इस तरह आप गर्म में ही काट लें, अगर आप ठंडे में काटेंगे तो ये टूट टूट जाएगी, नहीं कटेगी। तो ये देखिए, हमने इस तरह से चौकोर शेप में काट लिया है। तो मैं आपको दिखा भी देती हूँ मैंने कितना मोटा रखा है। तो ये देखिए, मैंने इस तरह की मोटाई रखी है। अगर आप इतना मोटा रखेंगे तो आपको बहुत ही धीमी आंच पे तलना होगा, क्योंकि अगर आप तेज़ आंच पे तल देंगे तो ये ऊपर से तो फ्राई हो जाएगा पर बीच में कच्चा रह जाएगा। अगर आप थोड़ा पतला रखते हैं तब आप जल्दी ही इसे पका सकते हैं, क्योंकि ये जल्दी पक जाएगा। तो इस तरह आप एक एक करके सारी मिठाई को इसमें फ्राई कर ले जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। आँच को आप हमेशा मीडियम रखें, तेज़ आँच पे इसे गोल्डन फ्राई ना करें। तो एक बार में जितनी आती है आप उतनी डाल दें। तो इस तरह मैंने एक एक करके डाल दिया है और इसे हम फ्राई होने देते हैं।
तो जब तक ये गोल्डन फ्राई होता है हम अपनी चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए सबसे पहले हमें एक कप चीनी लेना है और आप जितनी चीनी लें उसकी आधी पानी ले लें ताकि हमें एक तार की चाशनी अच्छे से मिल सके। आपको एक तार की चाशनी बनानी है, ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा गाढ़ी कर देंगे तो जब हम मिठाई को इसमें डालेंगे तो वो सोख नहीं होगा। और इसी में आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दें और अब आप इसे तब तक उबालें जब तक कि एक तार की चाशनी ना बन जाए। तो इस तरह देखिए उबाल आ चुका है। आप बीच-बीच में चेक करते रहें कि एक तार की चाशनी बनी है कि नहीं, तो हम चेक कर लेते हैं। अभी हमारी चाशनी नहीं तैयार हुई है तो हम इसे थोड़ी देर और उबलने देते हैं। तो अब हम देखते हैं, तो अब हमारी एक तार की चाशनी बन जा रही है। आप देख रहे हैं इसमें आपको एक तार दिख रहा होगा। तो इसी स्टेज पर हम अपनी गैस को बंद कर देते हैं क्योंकि हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है और हमें ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए। तो हमने गैस को बंद कर दिया है और आप इसे ढक कर रख दें ताकि चाशनी ठंडी ना हो जाए। तो हमने इसे ढक दिया है और अब हम अपनी मिठाई को देखते हैं। तो ये देखिए, ये भी गोल्डन फ्राई हो चुका है और हमने बहुत ही आंच को मीडियम रखा है और मीडियम आंच पर ही इसे गोल्डन फ्राई किया है। तो ये बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे बाहर निकाल देते हैं।
ठीक है। तो ये देखिए, इस तरह से आप एक एक करके सारी मिठाई को बाहर निकालें। तो हमने सारी मिठाई को तलकर बाहर निकाल लिया। अब हम अपनी चाशनी को भी ले आते हैं। तो ये देखिए, हमारी चाशनी अभी तक गर्म है क्योंकि हमने इसे ढक दिया था। एक बार आप इसे चला लें और अपनी सारी मिठाई को इसमें डाल लें और डाल कर इसे 10 मिनट के लिए सिरप में ही सोख होने के लिए रख दे, ताकि ये पूरी चाशनी को अच्छे से पी ले और अंदर तक बहुत अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए और मीठी हो जाए। तो इस तरह से सारी मिठाई को आप डिप कर दें अच्छे से और 10 मिनट के लिए ढक कर रख दें। 10 मिनट में ही ये सारी चाशनी को सोख लेती है। तो ये देखिए, हमने सारी मिठाई मिठाई को अच्छे से डिप कर लिया है और अब हम इसे ढक देते हैं 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद हम देखेंगे मिठाई को कि हमारी कैसी बनी है। तो 10 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए, मिठाई ने बहुत चाशनी को सोख कर लिया है। तो अभी मैं आपको निकाल के भी दिखाऊंगी कि ये कितनी अच्छी लग रही है। ये देखिए, हमारी रस भरी suji ki mithai बिल्कुल ही तैयार है खाने के लिए और ये बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो आप इसे प्लेट में निकाल लें। आप चाहे तो ऊपर से सिरप डाल के भी सर्व कर सकते हैं और नहीं तो इसी तरह से ये मिठाई बहुत दिन तक भी ख़राब नहीं होती है। अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो ये एक सप्ताह भी चल जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस suji ki mithai बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.